नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। देखिए दोस्तों, आज 9 जून है और यहाँ पर देखिए ग्राम विकास शोध प्रणालियों के प्रश्नों कवर करेंगे। नमस्ते नमस्ते, जय हिंद, वंदे मातरम, गुड इवनिंग सभी को, राम राम, राधे राधे। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पहले का जवाब देना है। देखिए आज ग्राम विकास शोध प्रणालियों के जो प्रश्न होते हैं काफ़ी थोड़ा लेंदी होते हैं, थोड़ा धैर्य रखना है, ठीक है ना। भले ही आपको लगेगा टफ है लेकिन आपको करने जरूर हैं, क्योंकि अगर इसको नहीं लगाएंगे ना तो एग्जाम में अगर एक दो प्रश्न बनेंगे तो फिर आपका गलत हो सकता है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पहले का जवाब देना है, कंसंट्रेशन बहुत जरूरी है, कंसंट्रेट होकर आंसर दीजिएगा। अनुसंधान के संदर्भ में निम्न में से कौन सा तथ्य कारक सही नहीं है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। अनुसंधान के संदर्भ में, ठीक है ना, यहाँ पर कौन सा कारक सही नहीं, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर होगा विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, यहाँ पर यहाँ पर होगा व्यक्ति निष्ठता पर बल देना, है ना। अनुसंधान एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके माध्यम से किसी भी घटना के संबंध में विश्वसनीय और लाभप्रद मतलब जानकारी प्राप्त करना होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका हो जाएगा। देखिए यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर बोला ना कौन सा कारक सही नहीं है, तो ये वाला तो आपका है, किसी घटना के संबंध में विश्वसनीय लाभप्रद ये भी आपका है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण पर का पालन करना ये भी है, लेकिन आपको जो व्यक्ति व्यक्तिनिष्ठता पर बल देना ये आपका नहीं होगा, ठीक है ना। ये विशेषता वस्तुनिष्ठा पर बल देता है, न कि व्यक्तिनिष्ठता पर, ठीक है। विकल्प नंबर सी होगा। आगे हम बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए जवाब देना, नई जानकारी या लक्ष्य जानने के लिए किया गया कोई भी अध्ययन चाहे अवलोकन से हो या किसी अन्य विधि से, निम्न में से किसे अनिवार्य रूप से शामिल करने पर ही यह अनुसंधान कहलाएगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए पूर्वाग्रहों, त्रुटियां, सीमाओं यानी उपर्युक्त सभी वाला क्या होगा, यहाँ पर राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब देना है, ग्रामीण विकास में अनुसंधान के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए इससे आशय अनुसंधान शोध विधियों के प्रयोग से है, शोध द्वारा उपलब्ध है सूचना का प्रयोग ग्रामीण विकास पेशेवरों द्वारा निर्णय निर्माण से पूर्व किया जा सकता है। तो इसका मतलब यहाँ पर दोनों के दोनों विकल्प हमारे ए और बी दोनों के दोनों सही होंगे। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है, थोड़ा क्वेश्चन आपके बड़े होते हैं शोध प्रणाली से, है ना। चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देना है, निम्न में से ग्रामीण विकास में अनुसंधान शोध विधियों का प्रयोग किन में किया जा सकता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो यहाँ पर आपका, यहाँ पर जो विकल्प होगा, एक सामुदायिक कार्यकर्ता ग्रामीण समुदाय में व्यक्ति, दंपत्ति, परिवार की वास्तविक या संभावित प्रभावशीलता के बारे में जानकारी प्राप्त करना होता है। कार्यक्रम के उद्देश्य को बदलने और निर्णय लेने से पहले सामुदायिक कार्यकर्ता समुदाय के एक सामुदायिक कल्याण, यानी यहाँ पर देखिए सभी का सभी सही होगा, डी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपको हो जाएगा। वैज्ञानिक विधि का प्राथमिक उद्देश्य निम्न में से कौन सा है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर क्या होगा, चलिए यहाँ पर देखिए जवाब देते रहिए। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, तथ्यों को इकट्ठा करना, अर्थपूर्ण होना तथा व्यवस्थित करने का तरीका विकसित करना, यानी उपर्युक्त दोनों वाला होगा यहाँ पर सी नंबर। चलिए नमस्ते नमस्ते, चलिए जवाब देते रहिए।
है ना। नमस्ते नमस्ते तो ठीक हो जाएगा, जवाब भी देते रहिए। यहाँ पर आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर देखिए छः का जवाब देना है। तथ्य तथा सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए सिद्धांत किसी तथ्य पर आधारित नहीं होता है और न ही तथ्य सिद्धांत पर। तथ्य अपना महत्व सिद्धांत से नहीं प्राप्त करते हैं, यानी यहाँ पर दोनों के दोनों सही होंगे, यानी विकल्प नंबर यहाँ पर आपका क्या होगा, नहीं नहीं एक सेकेंड, तथ्य तथा सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, है ना। तो देखिए जैसे सिद्धांत किसी तथ्य पर आधारित होता है, ठीक उसी प्रकार से तथ्य सिद्धांत, तथ्य सिद्धांत पर आधारित होता है, है ना। तो तथ्य, तथ्य किसी सिद्धांत पर आधारित नहीं होता, होता है नहीं होता, यानी गलत है। तथ्य अपना महत्व सिद्धांत से नहीं प्राप्त करते हैं, है ना। तथ्य अपना महत्व सिद्धांत से प्राप्त करते हैं, मतलब ये भी गलत है। यहाँ पर आंसर जाएगा उपर्युक्त में से कोई नहीं, डी नंबर होगा, सी नहीं होगा, डी नंबर होगा। डी नंबर बिल्कुल सही है, हंड्रेड परसेंट आपका सही है। आगे बताइए, शोध के दौरान अनुसंधानकर्ता के समक्ष निम्न में से कौन सी समस्या उत्पन्न होती है? तो यहाँ पर देखिए व्यक्तिगत सामान्यीकरण और व्यक्तिगत पूर्वाग्रह, यानी यहाँ पर दोनों के दोनों होगा, विकल्प नंबर सी आपका बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा सिद्धांत का उद्देश्य है, है ना, कौन सा सिद्धांत का उद्देश्य यहाँ पर देखिए बताना है। तो यहाँ पर जो विकल्प आपका होगा, यहाँ पर देखिए या क्षेत्र के विशेष में उपलब्ध ज्ञान या देखी गई घटनाओं, यानी यहाँ पर जो आंसर आपका जाएगा विकल्प नंबर डी वाला क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। राष्ट्रीय दलित प्रेरणा स्थल उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो ये आपका है नोएडा में है, याद रखेंगे, विकल्प नंबर यहाँ पर सी आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा अनुसंधान शोध की विशेषता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर विषय निष्ठता, सुस्पष्टता, प्रामाणिकता, यानी उपर्युक्त सभी वाला आपका राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा सही है यहाँ पर आपको बताना है, ग्यारह नंबर का आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है व्यवहारिक अनुसंधान में समस्या के तत्काल विशिष्ट तथा व्यवहारिक समाधान की ओर ध्यान केंद्रित किया जाता है। और बी नंबर पे लिखा हुआ है मौलिक अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य व्यवहारिक अनुप्रयोग की इच्छा के साथ ज्ञान की सीमाओं को विस्तृत करना है, है ना। तो यहाँ पर देखिए जवाब आपका क्या होगा, तो यहाँ पर आपका जवाब होगा ए नंबर वाला, इच्छा के बिना ज्ञान की सीमाओं को विस्तृत करना होता है, इसलिए यहाँ पर हमारा बी वाला तो गलत हो गया, ए नंबर इच्छा के साथ नहीं, इच्छा के बिना होना चाहिए था। चलिए आगे बढ़ते हैं, ग्रामीण विकास में अनुसंधान का क्षेत्र निम्न में से कौन सा है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, कमेंट करते रहिए। जो लोग बाद में आ रहे हैं वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए ताकि और लोग भी जुड़ सके। यहाँ पर देखिए आंसर क्या होगा, यहाँ पर आपका जाएगा उपर्युक्त सभी के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर जवाब देना है क्वेश्चन नंबर तेरह में आंसर क्या होगा, ग्रामीण विकास में अनुसंधान शोध के क्षेत्र के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है कौन सा सही है, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, देखिए यहाँ पर इसके द्वारा ग्रामीण विकास के विभिन्न कार्यक्रमों के प्रभाव को जानने का प्रयास किया जाता है। सरकारी तथा गैर सरकारी संगठनों द्वारा जरूरतों तथा संसाधनों की पहचान, कार्यक्रमों तथा सेवाओं का मूल्यांकन, यानी यहाँ पर उपयुक्त दोनों वाला सही होगा। निम्न में से कौन सा ग्रामीण विकास में अनुसंधान शोध के विषय है है ना? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो यहाँ पर ग्रामीण समुदाय की विकास आवश्यकताओं का पता लगाना ये भी है, प्रस्तावित कार्यक्रम, ग्रामीण विकास की विधियों का अध्ययन, यानी यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब आपका होगा डी नंबर। ग्रामीण विकास के अनुसंधान शोध पद्धतियों के अंतर्गत अनुसंधान प्रक्रिया के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही नहीं है है ना? यहाँ पर देखिए बताना कौन सही नहीं है। तो इसकी प्रकृति चक्रीय होती है तो सही है। इसका पहला चरण परिकल्पना की रचना करना और सर्वाधिक महत्वपूर्ण चरण माना जाता है है ना? तो ये वाला क्या होगा, इसका देखिए पहला चरण शोध समस्या की रचना करना है, शोध समस्या की, है ना? तो इसलिए ये वाला आपका सही नहीं है, बाकी आपके सभी के सभी सही है। विकल्प नंबर बी वाला आपका यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा प्रश्न आपका बड़ा है, थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा, सुमेलित करना है। और देखिए चरण first, second, third, fourth, fifth, sixth, कम से कम छह चरण तो आप अनुसंधान प्रक्रिया के यादें कर लीजिए, है ना, कौन कौन से होते हैं। चलो क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा आपको, है ना। चलो यहाँ पर देखिए इतने ही से काम चलाइए, ज़्यादा जूम करेंगे ना तो फिर दिखेगा नहीं, है ना। यहाँ पर देखिए चरण एक तीन पाँच छः की बात हो रही है, है ना। यहाँ पर देखिए आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए जो पहला आपका लिखा हुआ है, है ना, यहाँ पर ए नंबर समस्या का चयन एवं प्रतिपादन, ये आपका चरण नंबर कौन से किसमें होगा, पहले नंबर पे होता है, यानी ए नंबर का आपका हो जाएगा चौथा, ठीक है ना। ए नंबर का चौथा होगा, ए में चौथा सभी दिया हुआ है, चलो कोई बात नहीं। और यहाँ पर आपका हो जाएगा, और यहाँ पर देखते हैं बी अनुसंधान डिजाइन को बनाना, तो इसका आपका क्या होगा, इसमें आपका हो जाएगा यहाँ पर चरण नंबर तीसरे पे आता है, यानी बी का तीसरा, ए का चौथा, बी का तीसरा, यानी विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी मैच कर गया है, फोर थ्री टू वन होगा, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। और देखिए कुछ चरण हम आपको दिए दे रहे हैं, इनको याद कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। प्रथम चरण में क्या है, समस्या का चयन एवं प्रतिपादन है। द्वितीय चरण में परिकल्पना की रचना है। तृतीय में अनुसंधान डिजाइन का बनाना है। चतुर्थ में आंकड़े विवरण एकत्र करना है और पांचवें में आंकड़ों का विश्लेषण और व्याख्या करना है और यहाँ पर छठम में सामान्यीकरण, ठीक है ना। ये आपको चरण अच्छे से याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुसंधान प्रक्रिया की स्थिति के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो यहाँ पर आपका होगा पहली स्थिति हो सकती है कि आंकड़े परिकल्पना के बिल्कुल अनुरूप नहीं है या आंशिक समर्थन करते हैं। दूसरी स्थिति में चाहे सफल हो तो भी सलाह दी जाती है कि अध्ययन को दोहराया जाए, यानी बिल्कुल बात सही है, यहाँ पर सी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा।
चलिए यहाँ पर देखिए अठारह नंबर का जवाब दीजिए, कमेंट करते रहिए, सभी लोग कमेंट करिए, कमेंट हालांकि कुछ ही लोग कर रहे हैं, सभी लोग करते रहिए। अनुसंधान शोध प्रक्रिया में स्वतः सुधार की आवश्यकता निम्न में से किस स्थिति में पड़ती है, है ना। तो यहाँ पर देखिए जवाब क्या होगा, तो जब आंकड़े परिकल्पना का बिल्कुल समर्थन नहीं करते हैं, जब आंकड़े परिकल्पना का आंशिक समर्थन करते हैं, यानी यहाँ पर दोनों के दोनों विकल्प सही होंगे, यानी यहाँ पर सी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस में आपको जवाब देना है, अनुसंधान शोध समस्या की रचना के बारे में कौन सा सही नहीं है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका क्या होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर होगा, ठीक है ना। बी नंबर को लॉक कर लीजिए। अनुसंधानकर्ता के द्वारा चयन की गई समस्या से पूरी तरह परिचित होने के लिए उपलब्ध साहित्य की आवश्यकता नहीं होती है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए जवाब देना है, अनुसंधान शोध समस्या की रचना के अंतर्गत निम्न में से कौन सा सही है। देखिए यहाँ पर बताना है कौन सा सही है बीस नंबर में, है ना। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, यहाँ पर देखिए जो आंसर आपका जाएगा, यहाँ पर आपका देखिए यहाँ पर उपर्युक्त सभी वाला होगा, ठीक है ना। सभी के सभी आंकड़े यहाँ पर क्या है, सब सही दिए गए हैं। निम्न में से कौन सी परिकल्पना की विशेषता नहीं है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, कौन सी परिकल्पना की विशेषता नहीं है, तो यहाँ पर आपका होगा भावी या अतीत के अज्ञात आंकड़ों का पूर्वानुमान की संभावना वाली ना हो, है ना, बस यही। देखिए भावी का मतलब होता है आगे होने वाला कोई चीज़, है ना। तो चलिए यहाँ पर आंसर देखिए क्या होगा, यहाँ पर ए नंबर होगा, है ना, ए नंबर होगा। चलिए यहाँ पर राइट आंसर आपका विकल्प नंबर यहाँ पर ए होगा, ए नंबर आपका नहीं होगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, बाकी सब हैं। परिकल्पना के रूपों में संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, यहाँ पर देखिए आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर बताइए क्या होगा, तो देखिए डी नंबर नहीं होगा। यहाँ पर आपका प्रश्नावली वाली परिकल्पना में अपेक्षित निष्कर्ष का वर्णन करने के स्थान पर प्रश्न पूछा जाता है कि क्या परिणाम होगा। देखिए कई बार मोस्टली लगता है कि उपर्युक्त सभी होगा, लेकिन हर हमेशा नहीं होता है, ठीक है ना, इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आंसर नंबर आपका ए नंबर होगा, ए नंबर बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए कथन आपके दिए गए हैं, आपको बताना है। कथन एक, ग्रामीण विकास के क्षेत्र में अनुसंधानकर्ता का अपना व्यावसायिक अनुभव ही अनुसंधान समस्या की पहचान करने का अपेक्षाकृत अच्छा स्रोत होता है। और कारण यहाँ पर दिया गया, यह किए जाने वाले अनुसंधान की संबंधित तथा व्यवहारिकता व्यवहारिकता के बारे में उसे सभी आवश्यक सूचनाएं प्रदान करता है, है ना। यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर में आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए ए नंबर वाला होगा। ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए की क्या है, सही व्याख्या भी आपका कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनुसंधान, देखिए थोड़े प्रश्न हमने आपसे कहा था कि आज के जो थोड़ा टेस्ट होगा थोड़ा सा लेंदी होगा, है ना, लेकिन एक बार आपको प्रश्नों को पढ़ लेना है ताकि एग्जाम में कोई भी प्रश्न अगर रिपीट होगा तो आपका गलत नहीं होगा। यहाँ पर देखिए बताना है अनुसंधान प्रतिमान डिजाइन के संदर्भ में कौन सही है। अनुसंधान प्रतिमान तैयार करने का अर्थ होता है कि अनुसंधानकर्ता को उस संकल्पनात्मक ढांचे का वर्णन करना होगा जिसमें अनुसंधान किया जाएगा। बिल्कुल सही है। किसी विशेष अनुसंधान समस्या के लिए उपयुक्त अनुसंधान प्रतिमान का चयन प्रायः उसके उद्देश्यों, परिकल्पना, नमूने एकत्रित किए जाने वाले आंकड़ों के प्रकार, अनुसंधान के लिए उपलब्ध समय तथा इस कार्य के लिए उपलब्ध धन पर निर्भर करता है। विकल्प नंबर यहाँ पर जाएगा आपका सी नंबर के साथ। चरों के संदर्भ में यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। चरों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, है ना। यहाँ पर देखिए आंसर देना है, तो यहाँ पर भी आपका आंसर जाएगा यहाँ पर स्वतंत्र, आश्रित तथा मध्य चर प्रत्यक्ष रूप से अनुसंधान आंकड़ों से संबंधित है, सही है। चरों के चयन में महत्वपूर्ण बिंदु है कि स्वतंत्र चरों की रचना करना, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर भी आंसर आपका जाएगा सी नंबर के साथ। यहाँ पर देखिए आपको बताना नमूने का चयन करने के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, है ना। अगर यहाँ पर देखिए आपको बताना है तो नमूने का आकार, नमूना चयन करने की तकनीक, नमूने का प्रकार, सब विषय महत्वपूर्ण है। यानी यहाँ पर भी जिस तरीके से लिखा हुआ है नमूने का आकार, अनुसंधान परियोजना उद्देश्य, जब संभावना के नियमों का पालन नहीं किया जाता तो केवल अपने अध्ययन की आवश्यकताओं को पूरा करते दिखाई देने वाले विषयों के कानून का चयन करते हैं। बिल्कुल सही है, यानी यहाँ पर आंसर आपका डी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन सा सही है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। 28 नंबर का आंसर क्या होगा, तो इनमें से कौन सा सही है, तो यहाँ पर अवलोकन, साक्षात्कार एवं प्रश्नावली आंकड़े एकत्रित करने की मुख्यतः क्या है, तीन विधियाँ हैं, ये वाला ही होगा, ठीक है ना। अधिकतर शोधकर्ता आंकड़ों के कई स्रोतों का उपयोग करते, ये वाला क्या है आपका गलत हो जाएगा। देखिए अधिकतर अनुसंधानकर्ता सैकड़ों आंकड़ों के एक ही स्रोत का उपयोग करने का प्रस्ताव करते हैं, परंतु एक ही आंकड़े होना चाहिए था, है ना, इसलिए ये आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पर आंसर आपका जाएगा ए नंबर, ए नंबर वाला होगा, सी नहीं होगा। ए नंबर वाला बिल्कुल सही है, ठीक है ना, ए नंबर बिल्कुल सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ ए नंबर होगा, परंतु आंकड़े एकत्रित करने के लिए अपने दायरे को व्यापक बनाने के लिए आप कई स्रोतों का प्रस्ताव कर सकते हैं, है ना, लेकिन यहाँ पर आपका ए वाला बिल्कुल सही है, डी नहीं, सी नहीं होगा। अनुसंधान रिपोर्ट प्रारूप के कितने भाग होते हैं, है ना, यहाँ पर देखिए अभी हमने बताया था तीन भाग होते हैं, है ना, तीन भाग होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्राम विकास में शोध प्रणाली के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा विकल्प नंबर बताइए क्या होगा। तो ग्राम विकास में सामाजिक अनुसंधान सामाजिक विषयों से संबंध मामलों में सूचना एकत्रित करने के लिए, है ना, ये तो सही है। और विवेचनात्मक अनुसंधान में शोधकर्ताओं को उन विचारों का त्याग करना पड़ता है जो सच्चाई के निकट न हो, है ना, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है, सी नंबर आपका राइट आंसर आपका होगा। आगे बढ़ते हैं। जिस प्रपत्र के द्वारा एक शोधकर्ता अध्ययन से प्राप्त निष्कर्षों को व्यवस्थित रूप से प्रस्तुत करता है उसे हम क्या कहते हैं, यहाँ पर देखिए बताना है, तो उसे हम कहते हैं शोध प्रतिवेदन कहते हैं। याद रखिएगा शोध प्रतिवेदन कहते हैं।
विज्ञान का संबंध वैज्ञानिक पद्धति से है, न कि किसी विशेष अध्ययन विशेष से। ये कथन निम्न में से किसका है? ये कथन आपका है स्टुअर्ट चेज का है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? ए नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। ग्रामीण समाज के लोगों को किन आपदा का समस्या के रूप में सामना करना पड़ता है? तो ये करना पड़ता है बाढ़ का, सूखा का, पाला का, यानी उपरोक्त सभी वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। ग्रामीण समाज में कृषि के अतिरिक्त किया जाने वाला कार्य इनमें से कौन सा है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा पशुपालन, है ना। कृषि के अतिरिक्त किया जाने वाला कार्य कौन सा होता है? पशुपालन होता है। नगर नगरीकरण की प्रारंभिक अवस्था दर्शाते हैं, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर देखिए पैंतीस में आपको जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका होगा विजातीय रूपांतरण होगा, विकल्प नंबर आपका ए नंबर हो जाएगा। निम्नलिखित में से नगरीय समुदाय की विशेषताएं यहाँ पर कौन सी हैं, है ना, यहाँ पर देखिए बताना है, तो ये आपकी द्वितीयक तथा तृतीयक व्यवसायों की अधिकता होगा, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी नंबर वाला हो जाएगा। घटना क्रिया विज्ञान के दार्शनिक आधार का विकास किसके द्वारा किया गया, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका है एडमंड हर्सल, हर्सल, ठीक है ना, याद रखेंगे, विकल्प नंबर यहाँ पर ए नंबर आपका हो जाएगा। निम्न में से किसने कहा कि सामाजिक स्थितियां, मौखिक व्यवहार तथा एक बड़ा व्यक्ति क्या कर सकता है, इसके ठोस निर्धारक कारक हैं, ये किसने कहा था? तो नाम याद रखिएगा, लैबो ने कहा था, लैबो का कथन था। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बताना है निम्न में से किसने कहा कि व्यक्तित्व एक मनोवैज्ञानिक परिघटना है जो न कि जैविक है और न ही सामाजिक है, अपितु दोनों के योग की उत्पत्ति है। विकल्प नंबर यहाँ पर बताइए किसने कहा था, तो ये कहा था डेविस, यानी विकल्प नंबर यहाँ पर बी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। चलिए कमेंट करते रहिए सभी लोग, जो लोग बाद में आ रहे हैं वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहिए। निम्न में से कौन पारिवारिक विघटन का परिणाम नहीं कहा जा सकता है, है ना, तो यहाँ पर आपका होगा युद्ध। देखिए बच्चों के पालन पोषण की समस्या ये है, स्त्रियों की समस्या है, ये सब है, युद्ध नहीं होगा, है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में निम्न में कहाँ आज भी संयुक्त परिवारों की सर्वाधिक संख्या पाई जाती है, है ना, सर्वाधिक संख्या पाई जाती है। देखिए यहाँ पर जवाब देना है, फोर्टी वन का आंसर क्या होगा, तो ये आपकी पाई जाती है ग्रामीण समुदाय में, याद रखिएगा ग्रामीण समुदाय, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। सामाजिक संरचना शब्द से किसका बोध होता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका बाह्य रूप स्वरूप का होता है, आंतरिक स्वरूप का होता है, यानी यहाँ पर आंसर आपका होगा सी नंबर। यहाँ पर देखिए बताना सोशल चेंज नामक पुस्तक के लेखक कौन है। अगर हम पुस्तक के राइटर के नाम की बात करते हैं तो या, याद रखिएगा आग बर्न है, आग बर्न सोशल चेंज नामक पुस्तक के राइटर हैं।
हिंदू दर्शन के अनुसार संयुक्त परिवार की संरचना में सर्वाधिक निम्न स्थिति किस, किसकी मानी जाती है? है ना, किसकी मानी जाती है? ये मानी जाती है विधवा स्त्री की। याद रखिएगा, विधवा स्त्री की। विकल्प नंबर यहाँ पर डी नंबर होगा। निम्न में से कौन सी संयुक्त परिवार की विशेषता नहीं है? तो संयुक्त परिवार की विशेषता इसमें कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर आपका होगा व्यक्तिवादिता की भावना, है ना, व्यक्तिवादिता की भावना नहीं होगा। देखिए, संयुक्त परिवार में व्यक्तिवादिता की भावना नहीं होती है। संयुक्त परिवार ऐसे व्यक्तियों का समूह है जो एक ही निवास स्थान में रहते हैं, एक ही रसोई में बना हुआ भोजन करते हैं, एक ही साथ रहते हैं, है ना, ये चीज़ें होती हैं। हालाँकि ग्रामीण में ज़्यादा देखने को मिलता है, बाकी शहरों में तो अब आजकल एकल परिवार आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। सामाजिक शोध विधि का संबंध पाया जाता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो सामाजिक घटनाक्रम, मानव व्यवहार, सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्ष, उपर्युक्त सभी वाला आपको टिक कर देना है। निम्न में से कौन सामाजिक शोध विधि की विशेषता नहीं है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। 47 का आंसर क्या होगा? 47 का आपका आंसर होगा सांख्यिकी विश्लेषण की कमी। विकल्प नंबर यहाँ पर सी को क्या कर देंगे? लॉक कर देंगे। सामाजिक शोध विधि के विषय क्षेत्रों में कौन शामिल नहीं होता है? कौन शामिल नहीं होता है? तो यहाँ पर आपका भूमि वितरण शामिल नहीं होता है, ठीक है ना। बाकी सब आपके हैं, ग्रामीण समुदाय, सामूहिक व्यवहार है, सामूहिक संघर्ष है, सब कुछ है। सामाजिक शोध विधि का व्यवहारिक उद्देश्य कौन सा है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा समा, समस्या समाधान, सब कुछ है, सब कुछ है, यानी यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होगा? डी नंबर वाला हो जाएगा। निम्न में से कौन सामाजिक शोध विधि की समस्या नहीं है? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका होगा सामाजिक विघटन का निराकरण, है ना, ये आपका नहीं है। आगे बढ़ते हैं, चलिए यहाँ पर देखिए बताना है 51 में निम्न में से कौन सामाजिक सर्वेक्षण शोध के उद्देश्य हैं, है ना। यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या होगा? सामाजिक घटना का वर्णन, कार्य कारण संबंध की खोज, रचनात्मक कार्य, यानी उपरोक्त सभी वाला क्या होगा? यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा। सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति का प्रमुख गुण यहाँ पर नहीं है, है ना, तो प्रमुख गुण नहीं है, यहाँ पर देखिए आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका होगा समस्या का चुनाव, समस्या का चुनाव होगा, बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। चलिए, बल्कि ये सर्वेक्षण का चरण होता है, सर्वेक्षण का होता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति के प्रमुख दोष कौन से हैं, है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा। तो सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति के प्रमुख दोष हैं, है ना, तो इसके देखिए कई सारे दोष हैं आपके, जैसे आपका हो गया निदर्शन त्रुटि भी है, आवश्यक आवश्यक अवास्तविक सूचनाएँ भी हैं, सभी हैं, यानी यहाँ पर आपका आंसर आपका डी नंबर होगा, ठीक है, सभी के सभी होंगे। चलिए यहाँ पर देखिए बताना है, ऐतिहासिक अनुसंधान विधि का संबंध पाया जाता है, है ना, ये कहाँ पाया जाता है? भूतकाल के शोध से। याद रखिएगा ऐतिहासिक अनुसंधान विधि का संबंध पाया जाता है भूतकाल के शोध से। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए बताना है, ऐतिहासिक अनुसंधान विधि के अध्ययन क्षेत्र में शामिल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? संस्थाओं का संवैधानिक विचार और व्यवस्था का विकास, मनोवैज्ञानिक विचारों का विकास, यानी यहाँ पर आंसर आपका जाएगा उपर्युक्त सभी के साथ। वैज्ञानिक पद्धति का सामाजिक शोध कार्य किस पर आधारित नहीं होता है? किस पर आधारित नहीं होता है? कई बार हमने कराया है, है ना, कई बार प्रश्न कराया है, ये चिंतन पे आधारित नहीं होता है, ठीक है ना, याद रखिएगा, चिंतन पे नहीं होता है। चलिए, निम्न में से कौन वैज्ञानिक शोध पद्धति की विशेषता नहीं है, है ना, कौन सी नहीं है? तो यहाँ भावनात्मकता नहीं है, बस बाकी सब है, तार्किकता है, निश्चितता है, सत्यापनशीलता सब थे। यहाँ पर बताइए, सामाजिक समस्याओं के शोध कार्य में वैज्ञानिक पद्धति के तहत अपनाए जाने वाले प्रमुख चरण में कौन शामिल नहीं पाया जाता है, है ना, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका होगा सार्वभौमिक सिद्धांत स्थापित करना, है ना, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा विकल्प नंबर यहाँ पर डी होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बताना, सामाजिक शोध कार्य में तुलनात्मक विधि के तहत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है, है ना, यहाँ पर देखिए जवाब देना है किसका अध्ययन किया जाता है, तो यहाँ पर किया जाता है उपरोक्त सभी का होगा, रीति रिवाज, सामाजिक परिवर्तन और विशिष्ट सामाजिक घटना। इकसठ नंबर में देखिए बताना है, निम्न में से कौन निदर्शन पद्धति की प्रमुख विशेषताएं हैं, है ना, तो यहाँ पर भी आपका आंसर होगा प्रतिनिधि इकाइयों का अध्ययन, यानी यहाँ पर भी आंसर आपका जाएगा डी नंबर के साथ। आगे हम बढ़ते हैं, जब किसी समा, समाज के समूह का अध्ययन करने के लिए कुछ इकाइयों का चयन किया जाता है जिसमें समाज के गुणों का प्रतिनिधित्व होता है, क्या कहलाता है, क्या कहलाता है आपको बताना, तो याद रखिएगा निदर्शन कहलाता है। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका ए नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन निदर्शन शोध पद्धति का गुण नहीं है, है ना, तो यहाँ पर आपका होगा विशेष ज्ञान की आवश्यकता, विशेष ज्ञान की आवश्यकता निदर्शन शोध पद्धति के गुण नहीं होता है, बाकी सब आपके होते हैं। निम्न में से कौन सी अनुसूची की विशेषता नहीं है, है ना, यहाँ पर देखिए बत-, बताना है, तो यहाँ पर सीमित आकार की तो है, प्रत्यक्ष संपर्क भी, आंकड़ों का संकलन होगा, आंकड़ों का संकलन होगा, विकल्प नंबर यहाँ पर सी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं, अवलोकन को वैज्ञानिक विधि की कौन सी विधि कहा जाता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो ये कहा जाता है शास्त्रीय विधि कहा जाता है, विकल्प नंबर यहाँ पर आपका ए नंबर हो जाएगा। अवलोकन पद्धति की प्रमुख समस्याएँ सीमाएँ या दोष है, है ना, सीमाएँ या दोष है आपको बताना है, तो विश्वसनीयता का भाव है, सीमित क्षेत्र का अध्ययन है, संख्यात्मक पद्धति का प्रयोग कठिन है, यानी यहाँ भी आंसर आपका जाएगा उपरोक्त सभी के साथ। निम्न में से कौन साक्षात्कार के उद्देश्यों का भाग नहीं है, है ना, यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका होगा लचीलापन होगा, याद रखिएगा लचीलापन। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका डी नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए साक्षात्कार जो होता है सामाजिक शोध की एक महत्वपूर्ण पद्धति होती है जो दूसरों के आंतरिक विचारों को जानने व समझने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दिया गया लचीलापन साक्षात्कार का मुख्य उद्देश्य नहीं होता बल्कि एक गुण होता है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं।
निम्न में से कौन साक्षात्कार के प्रमुख दोष हैं? अगर हम दोष की बात करते हैं ना, खर्चीली विधि, मौखिक उत्तर पर विश्वास, एक रूपता में कभी, यानी सभी के सभी यहाँ पर आपको होगा डी नंबर वाला। निम्न में से कौन प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर प्रश्नावली का वर्गीकरण या प्रकार नहीं है है ना? यहाँ पर देखिए जवाब देना तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? कमेंट करिए, यहाँ पर आपका होगा संरचित प्रश्नावली होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर बी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बताना है, निम्न में से कौन प्रश्नावली प्रविधि का गुण नहीं है है ना? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, क्वेश्चन नंबर सत्तर नंबर का जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, यहाँ पर आपका होगा अपूर्ण सूचना होगा। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर वाला बिल्कुल सही होगा। निम्नलिखित में से कौन प्रश्नावली के अवगुण या दोष हैं, है ना? यहाँ पर देखिए बताना है, प्रश्नावली के अवगुण या दोष है ना, तो यहाँ पर आपका होगा प्रत्युत्तर की समस्या, अस्पष्ट लेख, सूचनाओं की अविश्वसनीयता, यानी उपयुक्त सभी होगा। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? डी नंबर आपका हो जाएगा। अंतर्वस्तु विश्लेषण पद्धति की सर्वप्रथम शुरुआत कब हुई थी? यहाँ पर देखिए जवाब देना है, इसकी शुरुआत 1926 में हुई थी। डेट याद रखिएगा 1926 में हुई थी। चलिए यहाँ पर बताइए, अंतर्वस्तु अंतर्वस्तु विश्लेषण का प्रमुख उद्देश्य कौन सा है? तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं गुणात्मक तथ्यों का मात्रात्मक स्वरूप देना, गुणात्मक अध्ययन को वैश्विक रूप देना, संप्रेषण के प्रभावशाली साधनों का विकास करने, उपयोग से बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका आंसर डी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बताना है, व्यक्तिक अध्ययन पद्धति में सामाजिक संबंधों के अध्ययन में शामिल होता है है ना। यहाँ पर देखिए बताना है, तो तथ्यों का विश्लेषण भी है, सर्वांगीण अध्ययन भी है, गुणात्मक विश्लेषण भी है, यानी उपर्युक्त सभी वाला आपका यहाँ पर आंसर बिल्कुल सही आपका हो जाएगा। किसी एक सामाजिक इकाई, चाहे वह व्यक्ति हो या परिवार या संस्था या समुदाय के जीवन की अन्वेषण एवं विवेचन करने की पद्धति क्या कहलाती है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना आंसर क्या होगा, तो दोस्तों याद रखिएगा ये जो होता है वैयक्तिक अध्ययन कहलाता है। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका बी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। निम्न में से कौन वैयक्तिक वैयक्तिक अध्ययन का प्रमुख गुण नहीं है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, तो यहाँ पर आपका है पक्षपात की संभावना। पक्षपात की संभावना आपका वैयक्तिक अध्ययन का प्रमुख गुण नहीं होता है। बाकी आपका गहरा अध्ययन भी है, सामग्री की संपूर्णता भी है, मनोवृत्तियों का अध्ययन सभी है, लेकिन पक्षपात की संभावना वाला नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन सांख्यिकी विश्लेषण की उपयोगिता एवं महत्व का स्पष्टीकरण है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब देना है, तो तथ्यों के तुलनात्मक अध्ययन में सहायक, पूर्वानुमान में सहायक, नियोजन के क्षेत्र में सहायक, यानी यहाँ पर भी आंसर आपका विकल्प नंबर डी नंबर वाला बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। कौन सांख्यिकी की विशेषता को सही संदर्भित नहीं करती है, है ना। कमेंट करिए इसका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर आपका होगा व्यवस्थित एकत्रीकरण की कमी, है ना। देखिए यहाँ पर जो व्यवस्थित एकत्रीकरण की कमी है, ये जो विशेषता है सांख्यिकी की, ये सही संदर्भित नहीं करती, बाकी सब आपकी करती है, है ना। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका सी नंबर वाला बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए यहाँ पर देखिए आपको बताना है, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, सांख्यिकी का सामाजिक जीवन में काफी महत्व है, इसके बावजूद इसमें निम्न में से कौन सी कमियाँ सीमाएँ पाई जाती हैं? यहाँ पर देखिए जवाब देना है। तो अगर हम बात करते हैं केवल संख्यात्मक तथ्यों का अध्ययन, है ना, और दुरुपयोग होना, यानी यहाँ पर भी आंसर आपका डी नंबर के साथ जाएगा। अनुभववाद के बारे में कौन सा सही है, यहाँ पर देखिए आपको बताना है। अनुभव, है ना, तो यहाँ पर देखिए आपका क्या होगा, यहाँ पर आपका आंसर होगा बी नंबर। या एक ऐसी प्रणाली होती है जो सभी पूर्व जानकारियों को निरस्त करती है तथा अनुभव एवं प्रयोगों पर ही आधारित होती है। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा, बी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, लिखा हुआ है, आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। अनुभव, अनुभवजन्य शोध अनुसंधान के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है, है ना। तो यहाँ पर देखिए कौन सही नहीं है, इसमें तथ्यों के द्वारा तर्कों के आधार पर निर्धारित सच्चाई शामिल होती है, तो सही है आपका, है ना। इसका लक्ष्य प्रयोगों, पर्यवेक्षण तथा तर्क पर आधारित प्रक्रियाओं, तथ्यों के व्यवस्थित परस्पर संबंधों का निर्धारण कर, ये भी सही है। या ठोस व्यक्तिक प्रक्रिया को बढ़ावा देती है, ये नहीं होगा, है ना, ये आपका नहीं होगा, राइट आंसर आपका ये नहीं होगा, तर्क पे आधारित होता है। विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी नंबर वाला होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बताना ये कथन किसका है, तुलनात्मक पद्धति या विश्लेषण का तात्पर्य केवल कुछ सामाजिक घटनाओं के बीच तुलना करना ही नहीं होता है, बल्कि तुलना के माध्यम से उसकी व्याख्या भी करनी होती है। ये कथन किसका है, ये आपका है गिन्सबर्ग का है, याद रखिएगा। बी नंबर, ए नंबर होगा, ए नंबर होगा, बिल्कुल सही ए नंबर होगा। निम्न में से कौन अनुसूची का प्रकार नहीं है, है ना, तो कौन सा नहीं है, यहाँ पर आपका होगा जातीय अनुसूची, ठीक है ना। पहले एक अनुसूची है, मूल्यांकन भी है, साक्षात्कार भी है, लेकिन जातीय अनुसूची यहाँ पर नहीं होगा। चलिए यहाँ पर बताइए, निम्न में से कौन अनुसूची का प्रमुख गुण नहीं है, है ना, कौन सा गुण नहीं है, तो यहाँ पर आपका होगा सीमित क्षेत्र का अध्ययन, है ना। यहाँ पर जो आंसर होगा ये आपका क्या, ये दोष है आपका, है ना, दोष है, ठीक है ना, गुण नहीं है। चलिए विकल्प नंबर आपका ए होगा। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन अवलोकन की प्रमुख विशेषता है, यहाँ पर देखिए जवाब देना है। अवलोकन की प्रमुख विशेषताएं हैं, पचासी नंबर में आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर प्रत्यक्ष एवं सूक्ष्म अध्ययन भी है, विश्वसनीय सूचना का स्रोत भी है, सामूहिक व्यवहार का अध्ययन भी है, यानी उपरोक्त सभी वाला यहाँ पर आंसर बिल्कुल सही आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन अवलोकन का प्रमुख प्रकार नहीं है, अवलोकन का प्रमुख प्रकार नहीं है, तो यहाँ पर देखिए आपका होगा उपकल्पना, उपकल्पना निर्माण करना, यानी विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका सी नंबर वाला बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए दोस्तों इस तरीके से आपके 86 प्रश्न थे जो कि शोध प्रणाली से थे, एक बार पूरा अच्छे देख लीजिएगा, इससे जो भी प्रश्न आपका बनेगा गलत नहीं होगा। कल जो क्लास आपकी होगी, कल हम ग्रामीण स्वास्थ्य योजनाओं का टॉपिक लेकर आएंगे, याद रखिए ग्रामीण ठीक है ना, ग्रामीण स्वास्थ्य योजनाएं, ठीक है ना, स्वास्थ्य योजनाएं। कल हम ग्रामीण स्वास्थ्य योजनाओं का टॉपिक लेकर आएंगे, इससे संबंधित जो भी प्रश्न बनते हैं, ठीक है ना, तो कल देखेंगे 10 जून को, है ना। चलिए आज 9 जून की क्लास कंप्लीट हो गई है, कल फिर मिलते हैं। धन्यवाद आप सभी का, जो लोग बाद में जुड़े थे वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चलिए अगली क्लास में मिलते हैं रात को 10 बजे मैथ में। धन्यवाद आप सभी का, धन्यवाद।